हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों, आज की जो स्टोरी है बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है, सुनकर आपको बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी के अंदर आपको कई सारे नए इंग्लिश के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका Grammar का पार्ट है हम उसे बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है द गॉड्स एडवाइस। क्या मतलब हुआ दोस्तों, यहाँ गॉड के बाद एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है। एपेस्ट्रोफी एस का मतलब होता है का, के, की। तो इसका क्या मतलब हुआ, द गॉड्स एडवाइस। एडवाइस का मतलब होता है सलाह, मतलब कि ईश्वर की या कह सकते हैं भगवान की सलाह। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुने ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Once there was a poor beggar. क्या मतलब हुआ दोस्तों, ये जो हमारा वाक्य है ये पास्ट, सिंपल पास्ट का वाक्य है। जब भी किसी वाक्य के अंदर वॉज या वर को लेकर कोई वाक्य बनाया जाता है और, और वहाँ पर किसी भी तरह की वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है तो इस तरह के वाक्य को सिंपल पास्ट का वाक्य कहा जाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, वंस एक बार, there was a poor beggar, एक बार एक गरीब भिखारी था। वन डे एक दिन, he went to meet the village head to beg for money. क्या मतलब हुआ, वन डे मतलब कि एक दिन, ही वेंट। दोस्तों ये जो सेंटेंस है ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है, क्योंकि ये जो आज की स्टोरी है ये पास्ट इंडेफिनिट में है और जब भी पास्ट इंडेफिनिट में अफर्मेटिव का वाक्य बनाया जाता है तो वहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ, एक दिन ही वेंट वह गया, टू मीट मिलने, the village head, village head से, विलेज हेड का मतलब होता है गांव का मुखिया या कह सकते हैं गांव के प्रधान से, टू बैग भीख मांगने के लिए, for to beg for money मतलब पैसों के लिए भीख मांगने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो हमारा वाक्य है ही वेंट टू मीट, ये एक ऐसा वाक्य है जहाँ पर दो वर्बों को प्रयोग किया गया। तो जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ पर दो या दो से अधिक वर्बों का प्रयोग किया जाता है तो जो उसके अंदर प्राइमरी वर्ब होती है वो हमें टेंस के अकॉर्डिंगली यूज़ करनी होती है। जैसे ये पास्ट इंडेफिनिट है तो सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है और उसके बाद हमें टू का प्रयोग करना होता है और टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो आप इन चीज़ों को याद रखें। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक दिन he went to meet the village head, वह गांव के प्रधान से मिलने गया, टू बैग फॉर मनी मतलब कि पैसों के लिए भीख मांगने, बैग मतलब भीख मांगना, टू बैग फॉर मनी मतलब पैसों के लिए भीख मांगने के लिए।
बट लेकिन the village head had gone to meet the king, क्या मतलब हुआ? और दोस्तों यहाँ हेड के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया। जब भी हेड के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो इस तरह के वाक्य को पास, ये इस तरह के जो वाक्य होते हैं वो पास्ट परफेक्ट के वाक्य होते हैं। तो का क्या मतलब हुआ इसका? बट लेकिन द विलेज हेड, जो विलेज का हेड था, मतलब जो गांव का प्रधान था, हैड गॉन, वो हैड गॉन टू मीट, वो मिलने गया हुआ था, मीट द किंग, राजा से, टू आस्क फॉर ग्रांट्स, मतलब किसी तरह के अनुदान के लिए। ग्रांट्स का मतलब होता है किसी भी तरह का अनुदान, उसे ग्रांट्स कहा जाता है। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि जो but the village head had gone to meet the king, लेकिन जो गांव का प्रधान था वो राजा से मिलने गया हुआ था, किस लिए? टू आस्क फॉर ग्रांट्स, मतलब अनुदान के लिए। When the beggar came to know, ये दोस्तों कम की सेकंड फॉर्म है, केम टू नो, जिसका मतलब होता है पता चलना। व्हेन जब, द बैगर भिखारी को, केम टू नो पता चला, अबाउट इट इस बारे में, ही थॉट उसने सोचा, ये थिंक की सेकंड फॉर्म है, ही थॉट दैट की किंग मस्ट बी रिचर, जो राजा है वो ज़रूर क्या होगा, अमीर होगा, रिचर। और ये रिचर जो है ये रिच की सेकंड सुपरलेटिव डिग्री है, रिच मतलब अमीर और रिच रिचर मतलब उससे अमीर। तो उसने क्या सोचा कि राजा जो है वो ज़रूर अमीर होगा, देन द विलेज हेड, जो गांव का प्रधान है उससे ज़्यादा अमीर होगा। एज जैसे कि ही वॉज हेल्पिंग, जैसे कि वो मदद कर रहा था द विलेज हेड, गांव के प्रधान की। तो इस पूरी लाइन का आप मतलब समझ ही गए होंगे क्या मतलब हुआ कि जब वो बैगर को इस बारे में पता चला कि उस क्या उसने क्या सोचा कि जो राजा है वो ज़रूर गांव के जो प्रधान है उससे ज़्यादा अमीर होगा, क्योंकि वो जो है वो मदद कर रहा था गांव के प्रधान की। तो इसलिए उसने इस चीज़ पर निष्कर्ष निकाला या उसने इस चीज़ को सोचा कि अगर कोई व्यक्ति किसी की हेल्प कर रहा है तो जाहिर सी बात है वो उससे अधिक अमीर होगा। चलिए आगे देखिए। सो ही डिसाइडेड, इसलिए उसने फैसला किया टू गो जाने का, टू द किंग राजा के पास, फॉर बैगिंग भीख मांगने के लिए। चलिए आगे देखिए। और दोस्तों ये भी हमारा जो वाक्य है यहाँ दो वर्बों का प्रयोग किया गया है। डिसाइड जो है आ, पहली वर्ब है और ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है, इसलिए सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया, जिसका मतलब होता है निर्णय कर लिया, निर्णय करना। So he decided to go, इसलिए उसने जाने का फैसला किया टू द किंग राजा के पास, फॉर बैगिंग भीख के लिए। चलिए आगे देखिए। ऑन हिज वे अपने रास्ते पर, ही सॉ अ लार्ज क्राउड, उसने एक बड़ी भीड़ को देखा। ये सी की सेकंड फॉर्म है, ही सॉ अ लार्ज क्राउड, उसने एक बड़ी भीड़ को देखा। क्राउड का मतलब भीड़, लार्ज क्राउड मतलब बड़ी भीड़। आउटसाइड अ टेम्पल, एक मंदिर के बाहर। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि अपने रास्ते पर उसने एक बड़ी भीड़ को देखा एक मंदिर के बाहर।
When he inquired, inquire का मतलब होता है पूछताछ करना। When he inquired, जब उसने पूछताछ की, अबाउट it, इस बारे में, ही फाउंड, उसने पाया, दैट की the king was asking God, जो राजा है वो ईश्वर को कह रहा था, क्या कह रहा था? God to keep his treasury, मतलब उसके खजाने को फुल, पूरा फुल रखने के लिए, पूरा रखने के लिए, ऑल द टाइम, हर समय। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि when he inquired about it, जब उसने इस बारे में जानकारी ली या पूछताछ की, ही फाउंड, उसने पाया कि जो राजा है, the king was asking God, वो राजा ईश्वर को से मांग रहा था। क्या मांग रहा था? कह रहा था to keep his treasury full all the time, की ईश्वर जो है वो उसके खजाने को हमेशा फुल रखें, मतलब कि हमेशा भरपूर रखें। चलिए आगे देखिए। नाउ अब द बैगर थॉट, ये थिंक की सेकंड फॉर्म है। नाउ द बैगर थॉट, अब भिखारी ने सोचा दैट की God must be richer than the king. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जब भी हम दो लोगों की तुलना करते हैं किसी भी एडजेक्टिव को यूज़ करके, तो हमेशा ही हमें सेकंड सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग करना होता है। यहाँ पर दो सब्जेक्ट्स की तुलना की जा रही है, गॉड की और राजा की, तो यहाँ पर सेकंड सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग किया गया है। रिच की सेकंड डिग्री है रिचर। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? नाउ अब द बैगर थॉट, भिखारी ने सोचा दैट की God must be richer than the king, जो ईश्वर है, भगवान है, वो जरूर अधिक अमीर होगा किससे? देन द किंग, मतलब वो ईश्वर जो है वो राजा से ज़्यादा अमीर होगा। सो, इसलिए he went in front of God, इसलिए वो भगवान के सामने गया। इन फ्रंट ऑफ मतलब सामने, इन फ्रंट ऑफ गॉड, इसलिए वह भगवान के सामने गया टू बैग, भीख मांगने के लिए। चलिए आगे देखिए। गॉड सैड, ईश्वर ने कहा, डियर चाइल्ड मतलब कि प्यारे बच्चे, यू शुड स्टॉप बेगिंग। दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है, जब भी हम कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां पर हम किसी को किसी भी तरह का कोई सुझाव या सलाह देते हैं, तो वहां पर हमें शुड का प्रयोग करना होता है, जिसकी हिंदी होती है चाहिए। और ये जो शुड है इसको यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब के रूप में प्रयोग किया गया है और ये प्रेजेंट का वाक्य है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? डियर चाइल्ड मतलब कि प्यारे बच्चे, यू शुड स्टॉप बेगिंग मतलब आपको भीख मांगना छोड़ देना चाहिए, या कह सकते हैं आपको भीख मांगना बंद कर देना चाहिए। And earn your living, living का मतलब होता है जीविका, आप इसे नोट कर सकते हैं। एंड अर्न योर लिविंग, और आपको अपनी जीविका कमानी चाहिए विद हार्ड वर्क, मेहनत से। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? You should stop begging and earn your living with hard work, मतलब कि आपको भीख मांगना बंद कर देना चाहिए और मेहनत से अपनी जीविका को कमाना चाहिए। चलिए आगे देखिए।
फ्रॉम then onwards, onwards का मतलब होता है लेकर, फ्रॉम then onwards मतलब उस समय से लेकर या तब से लेकर। The beggar followed God's advice, वो जो बैगर था, जो भिखारी था, उसने फॉलो की। फॉलो का मतलब होता है कि चीज़ को मानना, उसने मानी, क्या मानी? फॉलोड गॉड्स एडवाइस मतलब कि ईश्वर की सलाह को उसने माना। एंड वर्कड हार्ड, और उसने मेहनत की, टू अर्न हिज लिविंग, अपना, अपनी जीविका को कमाने के लिए। तो दोस्तों इस तरह से ये आज की स्टोरी थी। और जैसा हमने देखा जो कहानी का सार था, कहा सार, कहानी का सार जो है बहुत सुंदर है। उससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि जैसा हमने देखा कि ये जो भिखारी था ये मेहनत नहीं करता था, भीख मांग माँगता था, और जब वो एक बार ईश्वर के पास गया तो ईश्वर ने उसे समझाया कि आपको भीख नहीं मांगनी चाहिए, अगर आप जीविका कमाना चाहते हो तो आपको मेहनत से अपने जीविका कमानी चाहिए। तो दोस्तों ये आज की स्टोरी थी, और अगर आपको आज की कहानी अच्छी लगी और मेरा पढ़ाने का प्रयास भी अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि बेल आइकन यदि आप प्रेस करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहेंगी। और दोस्तों यदि आपका कोई भी सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएँ। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.